नमस्कान मैं हो यासमीर सुशान संग मामले में सवालों के जाल में घिरी रिया चक्रवर्ती यो तो खुद को बच्छाने की पूर्जोर कोशिश में चुटी हुई है लेकिन अब जो बयान उनका सामने आया है उससे सुन कर एक बार आप भी हैरान रह जाएंगे दरसल रिया ने सुशान की बेहन पर गंभीर आरोप लगाते वे ये कहा है कि सुशान की बेहन प्रियंका उन्हें गलत तरीके से हाथ लगा रही थी रिया के मताबिक बात अप्रेल 2019 की है जब मैं और प्रियंका एक पार्टी के लिए बाहर गए थे प्रियंका ने बहुत जादा शराब पी लिए तो उन्होंने मर्दों और और औरतों के साथ गलत बरताब करना शुरू कर दिया था जब मैंने उन्हें सुशान के घर वापस जाने पर जोर दिया तो वो नहीं माने और शराब पीती रही रिया का कहना है कि अगले दिन शूट की वज़े से वो अकेले घर आकर सो गई लेकिन जब नीन से जागी तो प्रियंका उनके पास थी और उन्हें गलत तरह से छू रही थी रिया की माने तो इस वाक्य को जब उन्होंने सुशान के सामने रखा तो उनकी अपनी बेहन से नोग जोख हो गए जिसके बाद सुशान के परिवार संभी रिया के रिष्टे खराब हो गए आलम ये हुआ कि उन्हें सुशान के अंतिम संस्कार में भी शामिल नहीं होने दिया गया तो ये था रिया का वो पूरा बयान जो उन्होंने अपनी सफाई में कहा अब सोसने वाली बात ये है कि जब एडी द्वारा पूर्स्ताज पैसों की हेरा फेरी पर हो रही है तो रिया सुशान के परिवार पर ही आरोप लगाने लगी चुकि सुशान के पिता ने रिया के खिलाब F.I.R. दर्ज कराई है तो क्या इसका मतलब रिया अपने बचाव में उनके परिवार पर ही विवादे टिपणिया करेंगी कुछ वक्त पहले जब बात रिया द्वारा ब्लाक मैजिक को लेकर उठ रही थी तो रिया ने यूरोप में 600 साल पुरानी एक पेंटिंग का हवाला देते हुए सुशान को मानसे क्रोप से बिमार बता दिया और अब उन्होंने सुशान की बेहन प्रियंका के कैरेक्टर पर उंगली उठा दी है ऐसे में सवाल ये उठ रहा है कि इन सब बातों से रिया सावित क्या करना चाहती है झाल